Good evening. मैं डॉक्टर अजय कुमार पांडे Unacademy के इस यूट्यूब चैनल पर आपका अभिनंदन करता हूं, आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, प्रतिदिन मैं साढ़े सात बजे संध्या आपसे लाइव होता हूं बिहार bpsc, बिहार सीडीपीओ और Bihar SI के आपकी तैयारी को मार्गदर्शन देने के लिए। आज भी मैं आपके साथ लाइव हूं और आप सभी अधिक से अधिक संख्या में जुड़ें। जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूं कि सिक्सटी सेवेंथ bpsc का एडवर्टाइजमेंट अगले माह आने वाला है, अतः आप सभी अब कमर कस लें और तैयार हो जाएं। तो हम लोग अब sixty seventh BPSC, Bihar C D P O और इन सब एग्जाम्स को देख करके और अब हम लोग तैयारी को एक धार देंगे और आप सभी हमसे जुड़ें और सिक्सटी सेवेंथ bpsc, सीडीपीओ और Bihar SI में अपना सीट पक्का करें। आपसे निवेदन है कि आप अधिक से अधिक संख्या में शेयर करें। तो मैं आपको एक बार छोटा सा ब्रीफ देता हूं कि ये हमारा क्लास कैसे चलता है। ये क्लास हमारा मंडे से लेकर के और थर्सडे तक मिक्स एमसीक्यू और सब्जेक्ट वाइज चलता है। फ्राइडे को रेस्ट रहता है और सैटरडे संडे को Current Affairs में लेकर के आपके लिए आता हूं। तो आप जितने लोग अभी मेरे साथ लाइव हैं, आप जितने लोग मेरे साथ अभी लाइव हैं, उनसे निवेदन है कि आप अधिक से अधिक शेयर करें, आप अधिक से अधिक शेयर करें और इस क्लास को आगे बढ़ाएं। तो स्टार्ट किया जाए। जितने लोग जुड़े हुए हैं मैं उनका नाम कुछ लोगों का बोल रहा हूं और आप सभी अधिक से अधिक इस क्लास को शेयर करें। तो अभी जितने लोग हैं सबका मैं स्वागत करता हूं। मोहम्मद सरवर जी, रेशमी कुमारी, bpsc ऑप्शनल रेशमी वही लीजिए जो आपको पढ़ने में अच्छा लगता है। कोई भी किसी के कहने पर कोई सब्जेक्ट नहीं, वही सब्जेक्ट ऑप्शनल में लेना चाहिए जो आपको पढ़ने में अच्छा लगता हो। किसी के कहने पर। जय श्री राम गौतम जी, जय श्री राम ज्योति जी, ज्योति ज्योति, सब लोग का स्वागत है। राजू कुमार जी, संजना संजना विद्यार्थी जी, कुल पूजा, रितेश कुमार जी, अभय कुमार जी, मोहम्मद सरवर जी, संदीप द्विवेदी जी, हाँ मोहम्मद मुस्तफ़ा जी, मनोहर यादव जी, सभी लोग जितने लोग जुड़े हैं, हाँ मनप्रीत कुमारी, सभी लोग जितने लोग जुड़े हैं सबका मैं एक बार फिर से, सभी लोग जिनका नाम नहीं भी लिया, क्योंकि नाम अब लेने में फिर क्लास हम लोग का छूट जाएगा, तो जि, जिनका नाम नहीं भी लिया मैं सभी से मैं सभी का स्वागत करता हूं, सभी को गुड इवनिंग और सभी को मेरे तरफ से आशीर्वाद। आप लोग प्लीज इसको शेयर करें। और शुरू करता हूं, जैसा कि आप लोग जानते हैं सैटरडे और संडे को हम लोग Current Affairs करते हैं, तो आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं बिहार, नेशनल, इंटरनेशनल, ये तीनों से Current Affairs रहेगा और ये Current Affairs आपके लिए बहुत ही लाभकारी होने वाला है। तो पहला प्रश्न आज आज का पहला प्रश्न आज का पहला प्रश्न आपके लिए, आज का पहला प्रश्न आज का पहला प्रश्न आंसर आप देंगे। आज का पहला प्रश्न, how to avoid a climate disaster, यह किसकी रचना है? आप आप जो है वो आंसर दें, how to avoid a climate disaster ये किसकी रचना है? How to avoid a climate disaster ये किसकी रचना है? ये आ, बहुत महत्वपूर्ण भी भी आई ये पूछ सकता है, ये भी भी आई है, ये पूछेगा, बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक। हम लोग Current Affairs पढ़ रहे हैं और Current Affairs में पुस्तक और उनके लेखक जो कि बहुत महत्वपूर्ण होते हैं उनसे आता है। और ये जो है बिल्कुल मोना सिंह जी और संदीप द्विवेदी जी, संदीप द्विवेदी जी, मोना सिंह जी, मनप्रीत कुमारी, सभी, हाँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है संदीप द्विवेदी जी, बिल गेट्स की रचना है, बिल गेट्स की रचना है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। अगला प्रश्न आपका, अगला प्रश्न अगला प्रश्न आपका, लैंग्वेजेस ऑफ ट्रूथ एसे दो हज़ार तीन ट्वेंटी ट्वेंटी किसकी रचना है? Languages of truth essay दो हज़ार तीन ट्वेंटी ट्वेंटी किसकी रचना है? ये किसकी रचना है आप लोग बताएं। नहीं नहीं नहीं, मसालेदार बिरयानी जी, बस एक दो एक दो, ये सलमान रुश्दी की रचना है, ये सलमान रुश्दी की रचना है, languages of truth essay twenty twenty Salman Rushdie की रचना है। अगला, हाँ बिल्कुल बिल्कुल संदीप जी एकदम सही है, हाँ बिल्कुल सही है, बी आंसर होगा। अगला, सोलह जून दो हज़ार इक्कीस से भारत के दो सौ छप्पन जिलों में हाल हॉलमार्क कानून लागू हुआ। इनमें बिहार के कितने जिलों में लागू हुआ? इनमें बिहार के कितने जिलों में हॉलमार्क कानून लागू हुआ? ता इसमें केवल सोना जो है वो हॉलमार्क बिकेंगे और कोई सोना नहीं बिकेंगे। ये बिहार के कितने जिलों में लागू हुआ? भारत के कुल दो सौ छप्पन जिलों में लागू हुआ, बिहार के कितने जिलों में लागू हुआ? बिहार के दो सौ छप्पन, पूरे इंडिया में दो सौ छप्पन जिलों में लागू हुआ, पूरे इंडिया के दो सौ छप्पन जिलों में लागू हुआ। बिहार के कितने जिलों में लागू हुआ? बिहार के तो बिहार के तेरह जिलों में लागू हुआ, तेरह जिलों में। यह बहुत महत्वपूर्ण है। जो हॉलमार्क कानून है इसमें नियम है कि अब जितने भी गोल्ड मार्केट में मिलेंगे सब हॉलमार्क मिलेंगे, अब ऐसे बिना हॉलमार्क वाले नहीं मिलेंगे। और इसमें जो है वो बाईस कैरेट, अठारह कैरेट और चौदह कैरेट के जो है कैरेट के ही गोल्ड मिल पाएंगे। इतना कैरेट, इतना कैरेट, अठारह कैरेट और चौदह कैरेट। तो ये बिहार के तेरह जिलों में और पूरे इंडिया के दो सौ छप्पन जिलों में लागू हुआ। क्लियर है? अगला प्रश्न, दो हज़ार इक्कीस बाईस में बिहार सरकार ने कितने पौधा लगाने की घोषणा की है? दो हज़ार इक्कीस बाईस में, अरे गौतम जी चौबीस कैरेट का गोल्ड नहीं होता, उसका गहना नहीं बनता, ज्वेलरी नहीं बन सकता। चौबीस कैरेट का ज्वेलरी नहीं बन सकता गौतम जी, चौबीस कैरेट का गोल्ड का ज्वेलरी नहीं बनता है। चौदह कैरेट जो है वो उसका है हॉल हॉलमार्क में, हॉलमार्क में बीस बाईस कैरेट, अठारह कैरेट और चौदह कैरेट। ठीक है, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। दो हज़ार इक्कीस बाईस में बिहार सरकार ने, बिहार सरकार, ये आप ध्यान दीजिए, अब सड़सठ परीक्षा बिल्कुल अब एकदम निकलने वाला है। हाँ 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो ये जो है चौदह बाईस कैरेट गौतम जी, अठारह कैरेट और चौदह कैरेट को हॉल मार्क दिया गया है कि इतना ही पर सोना बिकेगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, पांच करोड़ एकदम सही है। मसालेदार बिरयानी जी एकदम सही है। आप लोग अधिक से अधिक शेयर करें प्लीज, ये आपका क्लास है और हम करंट लेकर के सैटरडे संडे आते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, अगला प्रश्न आपके सामने है, बिहार राज्य के किस योजना की चर्चा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मैगजीन एग्रीकल्चर टुडे में की गई है? बिहार राज्य के हाँ ठीक है, बढ़िया है गौतम जी। तो ये कानून जान लीजिए भारत सरकार का गौतम जी, आपका शॉप है, भारत सरकार का कानून जान लीजिए। बिहार राज्य के किस योजना की चर्चा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मैगजीन एग्रीकल्चरल टुडे में की गई है? किस योजना की चर्चा की गई है एग्रीकल्चरल टुडे में? बिल्कुल सही है, ये अपनी क्यारी अपनी थाली, बहुत महत्वपूर्ण वीवीआई क्वेश्चन है, ये वीवीआई क्वेश्चन है, पूछबे करेगा, ये पूछबे करेगा। अपनी क्यारी अपनी थाली, सी, हाँ सी होगा, सी सी होगा आंसर, अपनी क्यारी अपनी थाली, जिसकी चर्चा अंतर्राष्ट्रीय मैगजीन एग्रीकल्चरल टुडे में की गई है। तो एग्रीकल्चरल टुडे को जल जीवन हरियाली से क्या मतलब है? एग्रीकल्चर जो है उसमें अपनी क्यारी अपनी थाली, ठीक है, अपनी क्यारी अपनी थाली, बिल्कुल एकदम बहुत महत्वपूर्ण है। मसालेदार बिरयानी जी, वीवीआई है, वीवीआई एकदम वीवीआई है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, अभी हाल ही में विश्व के प्रमुख राजनीतिज्ञ केनेथ कोंडा की मृत्यु हुई है, वह किस देश के भूतपूर्व राष्ट्रपति थे? अभी हाल ही में, हाँ मनप्रीत कुमारी, thank you Babu, thank you. या ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही हो जाएगा एग्जाम में भी, ऐसे ही एग्जाम में भी आएगा, बिल्कुल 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 मनप्रीत कुमारी, ऐसे ही एग्जाम में भी आएगा बाबू, और आप लोग ऐसे ही सही कर दीजिएगा उसको। तो अभी हाल ही में विश्व के प्रमुख राजनीतिक केनेथ कोंडा की मृत्यु हुई, बहुत पॉपुलर, ये जाम्बिया को आजाद कराया और जाम्बिया के प्रथम राष्ट्रपति थे, जाम्बिया के प्रथम राष्ट्रपति थे केनेथ कोंडा, और बहुत महत्वपूर्ण राजनीतिक अफ्रीका के। हाँ केनेथ कोंडा जाम्बिया के थे, ए, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल जाम्बिया के थे गौतम जी, एकदम बढ़िया गौतम जी, जाम्बिया के थे, एकदम सही है। और इस तरह, ठीक है, और इस तरह अगला प्रश्न, निम्न में से किसे अभी हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी एवं रेल मंत्री नियुक्त किया गया है? किसे हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी एवं रेल मंत्री नियुक्त किया गया है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बहुत शानदार क्वेश्चन। सूचना प्रौद्योगिकी एवं रेल मंत्री नियुक्त किया गया है अभी हाल ही में, आंसर दीजिए।
एकदम सही आंसर होगा ई, आंसर होगा ई, अश्विनी वार्ष्णेय, अश्विनी वार्ष्णेय, अश्विनी वार्ष्णेय ये जो हैं ओडिशा कैडर के आई ए एस पदाधिकारी और ये जो हैं बहुत पॉपुलर और इन्हें इन पर विश्वास किया है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने और इन्हें ट्विटर वाला प्रकरण के कारण जो है वो सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री इनको बनाया गया है और इस तरह रेल मंत्री भी ये हैं साथ में। हाँ, ये ये उड़ीसा कैडर के आई ए एस पदाधिकारी थे, ओडिशा कैडर के। इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस को भारत सरकार ने कितने रक्षा उत्पाद वस्तुओं के आयात को प्रतिबंधित सूची में डाल दिया है? पहले भी सरकार ने प्रतिबंधित सूची में डाला था, अभी कितने वस्तुओं को प्रतिबंध। आप केवल अपना टेस्ट लगाइए, इस आप केवल अपना टेस्ट लगाइए, करंट आप पढ़ते हैं, अपने करंट को जांचिए और मैं प्रतिदिन आपको आपके करंट के लिए जो है वो लेकर के प्रश्न आता रहूंगा। कितने रक्षा उत्पाद वस्तुओं के आयात को प्रतिबंधित किया है? कितने? बिल्कुल बिल्कुल सही है, एक सौ आठ, एक सौ आठ। पहले किया था एक सौ नौ एक, पहले एक सौ एक, अब किया एक सौ आठ। इस प्रकार टोटल जो है दो सौ नौ वस्तुओं पर दो सौ नौ वस्तुओं को प्रतिबंधित कर दिया गया है। मई उससे पहले किया गया था एक सौ एक सौ एक, अब कर दिया गया एक सौ आठ। कुल दो सौ नौ वस्तुओं को जो है रक्षा उत्पाद के लिए प्रतिबंधित किया गया है। अगला प्रश्न, अभी हाल ही में मृत श्री वीरभद्र सिंह किस राज्य के भूतपूर्व मुख्यमंत्री थे? अभी हाल ही में मृत वीरभद्र सिंह किस राज्य के भूतपूर्व मुख्यमंत्री थे? इस क्लास को अधिक से अधिक शेयर करें, आप जो है सब्सक्राइब करें, ये आपका क्लास है। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, एकदम सही, हिमाचल प्रदेश, एकदम सही, हिमाचल प्रदेश के, एकदम सही। अगला प्रश्न, वीरभद्र सिंह हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस पार्टी के जो है मुख्यमंत्री थे। कोविड नाइनटीन बीमारी के द्वितीय लहर के दौरान विदेशों से तरल ऑक्सीजन लाने के अभियान को भारतीय नौसेना ने क्या नाम दिया था? अगला प्रश्न आपके सामने है। कोविड नाइनटीन बीमारी के द्वितीय लहर के दौरान विदेशों से तरल ऑक्सीजन लाने के अभियान को भारतीय नौसेना ने क्या नाम दिया था? भारतीय नौसेना ने क्या नाम दिया था?
मोहम्मद सरवर जी, प्रतिभा कुमारी, बी होगा इसका answer, operation Samudra Setu two, operation Samudra Setu two, B होगा answer, B, operation Samudra Setu two, एकदम एकदम समुद्र सेतु टू। आप लोग प्लीज इस क्लास को शेयर कीजिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों को बुलाइए, और हम लोग इसी तरह सैटरडे संडे को करंट लाते रहेंगे और प्रतिदिन बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन हम लाएंगे। कल से Unacademy के लर्निंग ऐप पर मैं पॉलिटी लेकर के आ रहा हूं डेढ़ बजे। कल से Unacademy के लर्निंग ऐप पर मैं पॉलिटी लेकर के आ रहा हूं डेढ़ बजे, और डेढ़ बजे हम लोग चालीस क्वेश्चन का सेट करेंगे प्रतिदिन। तो आप आए। मधु कुमारी खुश रहिए बाबू। दो ओलंपिक में दो दो ओलंपिक में पदक जीतने वाले भारतीय पहलवान अपने साथी खिलाड़ी की हत्या के मामले में जेल में बंद हैं, उनका क्या नाम है? हां एकदम सही, एकदम सही सुशील कुमार, ये तो बहुत पॉपुलर है, ये तो बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। हाँ सुशील कुमार बिल्कुल बिल्कुल। अगला प्रश्न, युवाओं की घटती संख्या के कारण किस देश ने अभी हाल ही में दंपतियों को तीन बच्चा पैदा करने की अनुमति दे दी है? किस देश ने? हां हो गया, हां सुशील कुमार, किस देश ने? हां बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एकदम अपने ही पेड़ पैर पे मार दिया। हां हां एकदम अपने कहिए तो अपने भविष्य को कुचल डाला। हां एकदम सही आंसर है। और तीन बच्चा दंपतियों को पैदा करने की छूट चाइना ने दिया है, बिल्कुल सही है, चाइना ने तीन बच्चा पैदा करने को छूट दिया है। हाल ही में किस देश में हथियारबंद लोगों ने राष्ट्रपति भवन में घुसकर वहां के राष्ट्रपति की हत्या कर दी है? जय हिंद बाबू, जय हिंद। नंदन झा जी, आनंद कुमार जी, बिल्कुल बिल्कुल। अरे कितना स्टूडेंट बढ़िया है जी आप लोग, आप लोग गर्दा स्टूडेंट हैं जी, इतना बढ़िया करंट आप लोग की तैयारी, लाजवाब तैयारी एकदम है थी। पोर्ट ओ प्रिंस में घुस करके और राष्ट्रपति की हत्या कर दी और उनकी वाइफ को घायल कर दिया, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। बताइएगा, अभी हाल ही में विश्व आर्थिक मंच से मान्यता प्राप्त पर्यावरण निष्पादन सूचकांक रिपोर्ट दो हज़ार बीस में एक सौ अस्सी देशों में भारत का स्थान क्या रहा? अभी हाल ही में विश्व आर्थिक मंच से मान्यता प्राप्त पर्यावरण निष्पादन सूचकांक रिपोर्ट दो हज़ार बीस में एक सौ अस्सी देशों में भारत का स्थान क्या था? एकदम सही है जी, गर्दा है आप लोग। एक सौ अस्सी देशों के पर्यावरण निष्पादन सूचकांक में भारत का स्थान एक सौ अड़सठ था। एकदम सही है, एक सौ अड़सठ था, एकदम सही। अगला प्रश्न आपके सामने है। अभी हाल ही में भारत और यूरोपीय संघ का सोलहवां बैठक हाइब्रिड तरीके से आठ मई दो हज़ार इक्कीस को किस देश की मेजबानी में हुआ? बहुत वीवीआई प्रश्न, वीवीआई है, एकदम आएगा ही आएगा, एकदम आएगा ही आएगा। अभी हाल ही में भारत और यूरोपीय संघ का यह हाइब्रिड का मतलब है कि दो तरीके से बैठक हुई। हां, हाइब्रिड का मतलब है कि दो तरीके से बैठक हुई। बैठक में वर्चुअल भी हुआ और बैठक जो है मैनुअल भी हुआ, मैनुअल भी हुआ, वर्चुअल भी हुआ, इसी को हाइब्रिड बोला जाता है। ठीक है, तो हाइब्रिड ये जो बैठक हुई ये पुर्तगाल की मेजबानी में हुई। पुर्तगाल आंसर बिल्कुल सी, बिल्कुल सी होगा, सी होगा, सी होगा। पुर्तगाल, पुर्तगाल की मेजबानी में हुई, सी होगा। मनीषा पांडे, सी होगा, सी। हां, एकदम पुर्तगाल के नेतृत्व में हुआ। दुनिया का एकमात्र संस्कृत दैनिक समाचार पत्र कौन है? दुनिया का एकमात्र संस्कृत दैनिक समाचार पत्र कौन है? क्या बात है मसालेदार बिरयानी जी, एकदम सही, एकदम सही। कर्नाटक से प्रकाशित होता है ये, कर्नाटक से प्रकाशित होता है और दुनिया का एकमात्र संस्कृत दैनिक समाचार पत्र सुधर्म, सुधर्म बी होगा, बी होगा, बी सुधर्म। आर बी आई के अनुसार मार्च दो हज़ार इक्कीस के अंत तक भारत पर विदेशी कर्ज है लगभग कितना? मार्च दो हज़ार इक्कीस के अंत तक भारत पर विदेशी कर्ज कितना है? हां बिल्कुल बिल्कुल बताइएगा। गजब गजब, गर्दा गर्दा गर्दा। भारत पर विदेशी कर्ज जो है पांच सौ सत्तर करोड़, पांच सौ सत्तर अरब डॉलर, पांच सौ सत्तर अरब डॉलर, अरब डॉलर, अरब डॉलर है। ये आर बी आई ने सूचना दी है कि विदेशी कर्ज भारत पर पांच सौ सत्तर अरब डॉलर है। बहुत शानदार चल रहा है आप लोग का करंट जी, आप लोग का करंट लाजवाब चल रहा है, लाजवाब। अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस किस दिन मनाया गया? अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस किस दिन मनाया गया? एकदम सही है, तीस जून, तीस जून, तीस जून, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, तीस जून, एकदम सही है, तीस जून। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल निम्नलिखित में से कौन है? उत्तर प्रदेश के राज्यपाल निम्नलिखित में से कौन है? आप लोगों से नम्र निवेदन है, इस क्लास को अधिक से अधिक शेयर करें। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल निम्नलिखित में से कौन है? एकदम बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आनंदीबेन पटेल, जो गुजरात की भूतपूर्व मुख्यमंत्री थी। आनंदीबेन पटेल गुजरात की भूतपूर्व मुख्यमंत्री थी, वो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल अभी हैं। एकदम सही, एकदम सही, बहुत बढ़िया। हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त देश घोषित किया गया है? मलेरिया मुक्त देश घोषित किया गया है किस देश को? हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त देश घोषित किया गया है? एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया, चाइना। चाइना को हाल ही में मलेरिया मुक्त देश घोषित किया गया है। हां बिल्कुल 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 बिल्कुल। भारतीय पुरुष पुरुष हॉकी टीम जो टोक्यो ओलंपिक में भाग लेगी, इसके कप्तान कौन है? भारतीय पुरुष हॉकी टीम जो टोक्यो ओलंपिक में भाग लेगी, इसके कप्तान कौन है? भारतीय पुरुष हॉकी टीम, और ये भारतीय टीम के ध्वजवाहक भी होंगे, भारतीय टीम के ध्वजवाहक भी होंगे, मार्च पास्ट का ये नेतृत्व भी करेंगे। हां, मार्च पास्ट का नेतृत्व भी करेंगे, बिल्कुल सही है, बिल्कुल मनप्रीत सिंह, मनप्रीत सिंह बिल्कुल सही है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कैप्टन। ओलंपिक खेलों की शुरुआत टोक्यो में किस दिन होगी? ओलंपिक खेलों की शुरुआत टोक्यो में किस दिन होगी? ओलंपिक खेलों की शुरुआत टोक्यो में, ये ओलंपिक खेल जो हैं दो हज़ार बीस के हैं, दो हज़ार बीस के ओलंपिक खेलों की शुरुआत टोक्यो में किस दिन होगी? एकदम शानदार है, तेईस जुलाई से होगी। तेईस जुलाई से कितने अगस्त तक है? तेईस जुलाई से सोलह अगस्त तक है। कितने अगस्त तक है? अठारह अगस्त तक, अठारह अगस्त तक, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अगला प्रश्न, टोक्यो ओलंपिक के उद्घा, उद्घाटन समारोह में भारतीय टीम का ध्वजवाहक किसे घोषित किया गया है? टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन सत्र में, बहुत महत्वपूर्ण सवाल, टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय टीम का ध्वजवाहक किसे घोषित किया गया है? एकदम सही, ई होगा आंसर, ई होगा, मेरी कॉम और मनप्रीत सिंह दोनों को। और समापन में, समापन में बजरंग पुनिया रहेंगे, समापन में, समापन में बजरंग पुनिया रहेंगे समापन समारोह में। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सुंदर। अगला प्रश्न, टोक्यो ओलंपिक का समापन आठ अगस्त दो हज़ार इक्कीस को होगा, इसमें भारतीय ध्वजवाहक कौन होंगे? इसमें भारतीय ध्वजवाहक समापन के समापन में ध्वजवाहक कौन होंगे? एकदम सही है, अभी बता दिया मैंने, समापन में बजरंग पुनिया होंगे, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बजरंग पुनिया होंगे समापन में, एकदम सही। और उद्घाटन में उद्घाटन में मैंने बता दिया मेरी कॉम और मनप्रीत सिंह, एकदम शानदार। Current affairs, current affairs हम लोग इसी तरह करेंगे, सैटरडे और संडे को दोहराएंगे। एनडीजेसी ने हाल ही में किस प्रसिद्ध कंपनी का सीईओ पद ग्रहण किया है? एनडीजेसी ने अभी हाल ही में किस कंपनी का सीईओ पद ग्रहण किया है? प्लीज आप शेयर करें इस क्लास को, आप शेयर करें, लाइक करें इस क्लास को, आप शेयर करें। आपका कमेंट प्रीति कुमारी शो कर रहा है। एनडीजेसी ने किस प्रसिद्ध कंपनी का सीईओ पद ग्रहण किया है? आप अधिक से अधिक लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, इसमें लाइक करें, शेयर करें। एकदम एनडीजेसी, एनडीजेसी ने अभी हाल ही में, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया, बिल्कुल ये ई होगा। और ये अमेजन, अमेजन, बिल्कुल बिल्कुल, अमेजन की सीईओ, अमेजन की सीईओ बनी है, अमेजन की, एकदम बढ़िया, अमेजन की ई है, ई आंसर अमेजन की, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है, अमेजन की। अगला, केंद्र सरकार ने हाल ही में भारतीय जीवन बीमा निगम के अध्यक्ष पद की अधिकतम उम्र सीमा साठ वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया है?
अध्यक्ष, हाँ अध्यक्ष पद का बिल्कुल सही, मसालेदार बिरयानी जी, उसका तो अध्यक्ष और सी ई ओ सत्या नाडेला को बनाया गया, बिल्कुल सही। हाँ हाँ, साठ से बदल कर बासठ कर दिया है, दो वर्ष बढ़ा दिया, एकदम सही, एकदम सही। गर्दा है आप लोग, गर्दा, एकदम सही, सभी लोग का सही है, सभी लोग का सही है, गर्दा। अगला, जुलाई के पहले सप्ताह किस दिन अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया जाता है? जुलाई के पहले सप्ताह किस दिन अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया जाता है? यह क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस, ये आप याद करें, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया जाता है। जुलाई के पहले सप्ताह किस दिन अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया जाता है? सैटरडे, शनिवार को। गजब गजब गजब, एकदम शानदार। शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया जाता है, शनिवार को। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? चाणक्य का एक अन्य नाम विष्णुगुप्त भी था। अगला प्रश्न, अंतरिक्ष में जाने वाली दूसरी भारतीय महिला, अंतरिक्ष में जाने वाली दूसरी भारतीय महिला सिरीसा वंदना होंगी। यह भारत के किस राज्य की हैं? और वास्तव में कहें तो यह तीसरी भारतीय मूल की महिला होंगी, ये तीसरी भारतीय मूल की महिला होंगी, तीसरी भारतीय मूल की महिला होंगी सिरीसा वंदना। हाँ एक किस, हाँ ठीक है, ये वाला प्रश्न बनाइए। अंतरिक्ष में जाने वाली दूसरी भारतीय महिला या तीसरी भारतीय महिला होंगी, तीसरी तीसरी भारतीय मूल की महिला होंगी, ये तीसरी महिला होंगी, ये किस राज्य की हैं? और ये घूम भी आई, ये घूम भी आई अंतरिक्ष में जाकर के, ये तीसरी आंध्र प्रदेश की हैं, आंध्र प्रदेश की, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है, आंध्र प्रदेश की, ये आंध्र प्रदेश की हैं, आंध्र प्रदेश की, बिल्कुल सही है। और जाके घूम आई। हाँ बिल्कुल फास्ट कर रहे हैं बाबू, बिल्कुल फास्ट कर रहे हैं। बोरिस जॉनसन कहां के प्रधानमंत्री हैं? बोरिस जॉनसन कहां के प्रधानमंत्री हैं? बोरिस जॉनसन कहां के प्रधानमंत्री हैं?
बिल्कुल सही है, बोरिस जॉनसन इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं। बोरिस जॉनसन इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं, इंग्लैंड के, एकदम सही है। बोरिस जॉनसन इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं। वर्तमान में संसद की लोक लेखा समिति पीएसी के अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में संसद की लोक लेखा समिति पीएसी के अध्यक्ष कौन है? संसद की लोक लेखा समिति पीएसी के अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में संसद की लोक लेखा समिति पीएसी के अध्यक्ष कौन है? बिल्कुल सही, पीएसी के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी हैं। कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी हैं पीएसी के अध्यक्ष, एकदम सही है। अधीर रंजन चौधरी, बी होगा आंसर बी। कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी पीएसी के अध्यक्ष। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हमेशा विपक्ष के होते हैं और विपक्ष के जो अधीर रंजन चौधरी हैं ये कांग्रेस के लीडर भी हैं लोकसभा में। ये जो है फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस महिला सिंगल्स की विजेता कौन है? फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस, फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस महिला सिंगल की विजेता कौन है? महिला सिंगल्स की विजेता कौन है? फ्रेंच ओपन फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस महिला सिंगल्स की ये चेकोस्लोवाकिया की बारबोरा केजिस्कोवा है। चेकोस्लोवाकिया की बारबोरा केजिस्कोवा है। हाँ, बारबोरा केजिस्कोवा, बिल्कुल सही, बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल। फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट के पुरुष एकल विजेता दो हज़ार इक्कीस कौन है? फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट के पुरुष एकल विजेता दो हज़ार इक्कीस कौन है? कितना बढ़िया सवाल है, इसमें से जरूर आएगा। ये सारे सवाल भी भी आई हैं अगले परीक्षाओं में, ये सारे सवाल आएंगे, सारे सवाल आएंगे अगले परीक्षाओं में भी भी आई है। और मैं आप लोगों के लिए करंट कलेक्शन लाता रहूंगा। सैटरडे संडे करंट करेंगे और एमसीक्यू करेंगे और विशेष सब्जेक्ट हम लोग करेंगे। तो मंडे से थर्सडे और सैटरडे संडे, फ्राइडे को रेस्ट रहेगा। साढ़े सात बजे आपके साथ हम रहेंगे। हाँ बिल्कुल, ऑस्ट्रेलियन फ्रेंच सब जो इन्होंने इस साल का दो हज़ार इक्कीस का दो हज़ार इक्कीस का इन्होंने Australian Australian French French Wimbledon विंबलडन सब जीता है और आपको याद करने में अब दिक्कत नहीं होगा। और शायद अमेरिकी ओपन भी जीत जाए, शायद अमेरिकी ओपन भी जीत जाए। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली आर्थिक मामलों की समिति ने दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए धान के समर्थन मूल्य में कितने रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि की है? धान के समर्थन मूल्य में कितने रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि की है? धान के समर्थन मूल्य में कितने रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि की है? धान के समर्थन मूल्य में कितने रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि की है? पचहत्तर रुपए की है, हमको लगता है इकहत्तर रुपए की है, सेवेंटी वन रुपीज हमको लगता है, सेवेंटी वन रुपीज की है, सेवेंटी वन हमको लग रहा है। पचहत्तर रुपए किया है कि सेवेंटी वन किया है? हमको तो लगता है सेवेंटी वन किया है इन्होंने। हां, अगला प्रश्न, फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस की महिला एकल विजेता बारबरा क्रेजिस्कोवा किस देश की हैं? फ्रेंच ओपन की विजेता, फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस की विजेता महिला एकल विजेता बारबरा क्रेजिस्कोवा किस देश की हैं? पचहत्तर है। अच्छा, हम देख लेते हैं, पचहत्तर है तो देख लेते हैं। बारबरा क्रेजिस्कोवा ये चेक गणराज्य की हैं, बिल्कुल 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 चेक गणराज्य की हैं, ये एकदम चेक गणराज्य की हैं, बिल्कुल सही है, एकदम सही है। मैं देख लेता हूं इसको, एक मिनट में मैं देख लेता हूं और मैं आपको क्लियर कर दूंगा वो, या अगले आ, मुझे लगता है कि इकहत्तर रुपया ही है। केंद्रीय कैबिनेट में बिहार के कुल कितने मंत्री हैं? केंद्रीय कैबिनेट में बिहार के कुल कितने मंत्री हैं? केंद्रीय कैबिनेट में बिहार के कुल कितने मंत्री हैं? बिहार के कुल कितने मंत्री हैं? नहीं, बिल्कुल केंद्रीय कैबिनेट में बिहार के कुल चार मंत्री हैं, कुल चार मंत्री हैं। गिरिराज सिंह, गिरिराज सिंह हैं, राजकुमार सिंह हैं, राजकुमार सिंह, राम रामचंद्र सिंह, रामचंद्र प्रसाद सिंह, प्रसाद सिंह, रामचंद्र प्रसाद सिंह, रामचंद्र प्रसाद सिंह, रामचंद्र प्रसाद सिंह और ये पशुपति पारस, पशुपति पारस, पारस, पशुपति पारस, ये चार मंत्री हैं कैबिनेट में, ये चार मंत्री हो हैं पशुपति पारस, ये चार मंत्री हैं बिहार कैबिनेट के। बिल्कुल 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 बिल्कुल, ये चार मंत्री हैं बिहार कैबिनेट के, बिल्कुल एकदम सही है। हाँ, चार मंत्री हैं, एकदम सही है। और आप लोग जान लीजिए ये वाला जो है बहत्तर रुपया, ये बहत्तर रुपया है, ये बहत्तर रुपया है, सेवेंटी टू रुपया, बहत्तर रुपया है, बहत्तर रुपया, सेवेंटी टू रुपया, सेवेंटी टू रुपीज। धान के समर्थन मूल्य में सेवेंटी टू रुपीज, आंसर ई होगा, ये सही है, क्लियर है। अगला प्रश्न, श्री नरेंद्र मोदी मंत्री परिषद में कुल कितनी महिला मंत्री हैं? ये सब बिहार के लिए। श्री नरेंद्र मोदी मंत्री परिषद में कुल कितनी महिला मंत्री हैं? कुल कितनी महिला मंत्री हैं? अरे बहत्तर है। मोहम्मद मोहम्मद नाजीस नौसाद जी बहत्तर रुपया है, पचहत्तर नहीं है, बहत्तर रुपया है। श्री नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल में कुल ग्यारह मंत्री हैं, महिला मंत्री हैं, ग्यारह महिला मंत्री हैं, ग्यारह महिला मंत्री हैं, अलेवन, कुल ग्यारह महिला मंत्री हैं। क्लियर है? अगला प्रश्न है, सियासत में सदस्यता, सियासत में सदस्यता किसकी रचना है? सियासत में सदस्यता पुस्तक किसकी रचना है? सियासत में सदस्यता, क्या बात है, क्या बात है। सियासत में सदस्यता विजय कुमार चौधरी की है, एकदम सही, विजय कुमार चौधरी की है, बिल्कुल।
बिल्कुल, जो पूर्व में लोक विधानसभा बिहार विधानसभा के अध्यक्ष थे और अभी वर्तमान में बिहार के शिक्षा मंत्री हैं, अभी वर्तमान में विजय कुमार चौधरी बिहार के शिक्षा मंत्री हैं, उनका, हाँ बिल्कुल सही है बाबू, सही है एकदम। बिहार के किस जिले में गरुड़ पक्षी सबसे अधिक संख्या में आकलित की गई है? या पिछले वर्षों में पिछले वर्षों में पिछले वर्षों में सबसे अधिक सबसे अधिक संख्या में वृद्धि हुई है, सबसे अधिक संख्या में वृद्धि हुई है, संख्या वृद्धि हुई है किस जिले में? बिहार के किस जिले में गरुड़ पक्षी की सबसे अधिक संख्या में वृद्धि हुई है, किस जिले में? इसमें आंसर होगा ई, आंसर होगा ई, भागलपुर। भागलपुर जिले में पिछले वर्षों में सबसे अधिक संख्या में वृद्धि हुई है, सबसे अधिक संख्या में वृद्धि हुई है भागलपुर जिले में सबसे अधिक। आंसर होगा भागलपुर, भागलपुर जिला। आंसर होगा ई होगा भागलपुर जिला। बहुत महत्वपूर्ण है ये, वीवीआई क्वेश्चन है, वीवीआई एकदम, ये सब याद रखिएगा। भागलपुर जिले में बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला प्रश्न, बिहार की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री कौन है? बिहार की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री कौन है? बिहार की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री कौन है? तो बिहार की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री रेणु देवी हैं, रेणु देवी हैं बिहार की प्रथम महिला। हाँ, राबड़ी देवी तो प्रथम महिला मुख्यमंत्री हैं, ये तो प्रथम महिला मुख्यमंत्री रही, प्रथम महिला मुख्यमंत्री, ये उप मुख्यमंत्री रही रेणु देवी। ठीक है, उप पूछा है, हाँ रेणु देवी हैं बिल्कुल। तो इस तरह जो है आज हम लोग का आज हम लोग का प्रश्न यहीं तक। फिर हम कल साढ़े सात बजे आप लोगों के साथ मिलेंगे। और देखिए ये Bihar crack B P S C with India's largest learning platform Unacademy है, और यहां आप Unacademy के ऐप को डाउनलोड करके लर्निंग ऐप को आप हमारे साथ प्रतिदिन पांच बजे आप Unacademy के लर्निंग ऐप पर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और वहां सौ क्वेश्चन हम प्रतिदिन कराते हैं Current Affairs के साथ। और अनलॉक करने के लिए मेरा कोड यूज करें Ajay one two zero nine. आप Unacademy के प्लस कोर्स में अब सब्सक्रिप्शन लें, क्योंकि अब bpsc सिक्सटी सेवन आ गया है और आप जो हैं Unacademy के इस Unacademy आपके लिए लेकर के आया है एक बहुत बढ़िया ऑफर। आप बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो दो महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो यहां तीन तीन महीने का फ्री मिलेगा, अर्थात चौबीस महीने के साथ सत्ताईस महीना का सब्सक्रिप्शन होगा। यहां आप मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को आप जो है Current Affairs का टेस्ट दे सकते हैं और साढ़े सात बजे उसका डिस्कशन होता है। आप देखिए विभिन्न विषय विशेषज्ञों द्वारा ये प्रतिदिन अलग अलग विषय का वहां टेस्ट होता है, जिसमें टॉप आने वाले आने वाले को एक मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन मिलता है। सेकंड प्राइज और थर्ड प्राइज जो है वो एक हजार और सात सौ रुपया का क्रमशः जो है गिफ्ट वाउचर मिलता है। Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन बहुत ही बेजोड़ जो है वो पढ़ाई के लिए मंच है। यहां आप अधिक कंफर्टेबल माहौल में पढ़ सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। यहां टॉप एजुकेटर्स आपको गाइड करते हैं और यहां आप जो है पूरा सिलेबस कवर कराया जाता है, कंप्लीट एग्जाम प्रिपरेशन कराया जाता है। तो आप Unacademy से जुड़ सकते हैं और Unacademy का आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और देखिए यहां बैच भी आते रहते हैं। अभी चल रहा है bpsc सिक्सटी सिक्स मेंस के लिए एक बैच चल रहा है जो कि मिनी बैच कोर्स है और ये मेंस राइटिंग कोर्स है। bpsc देखिए विजय bpsc बैच ये शुरू हुआ है अभी चौदह जुलाई को, आप इसमें भी जुड़ सकते हैं। और Unacademy का सबसे शानदार बैच होता है विजय bpsc फाउंडेशन बैच सड़सठ के लिए, पीटी और मेंस के लिए बैच शानदार है। और इस तरह जो है एक इंग्लिश मीडियम अचीवर बैच है, इसमें भी आप जुड़ सकते हैं। ये इंग्लिश मीडियम बैच होता है। टारगेट बैच क्रैश कोर्स है जो पीटी के लिए स्पेशली होता है। तो इस तरह आप bpsc से जुड़, Unacademy से जुड़कर B P S C prelims, mains, B P S C S I, Bihar C D P O और बिहार से होने वाले अन्य एग्जाम्स में जो है वो आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। यहां एक साल के लिए सब्सक्रिप्शन चार्ज जो है आठ हजार आठ सौ रुपया है और चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन चार्ज बारह हजार आठ सौ रुपया है। अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं, referral code Ajay one two zero nine one two zero nine, तो आपको दस परसेंट छूट मिलेगा और हम Unacademy पर आपको गाइड करेंगे। देखिए एक सुपर कॉम्बो सब्सक्रिप्शन ऑफर भी आया है जिसमें यूपीपीएससी, यूपीएसएससी और बिहार का एक साथ जो है आपको मिलेगा, एक साथ आप ले सकते हैं, जिसमें दोनों की तैयारी कराई जाती है। ये सिक्स मंथ का सात हजार नौ सौ साठ रुपया है, बारह मंथ का दस हजार छह सौ बीस रुपया है और चौबीस मंथ का चौदह हजार छह सौ बीस रुपया है। अगर आप मेरा अगर कोड यूज करते हैं Ajay one two zero nine तो आपको यहां भी दस परसेंट छूट मिलेगा। तो आप जुड़ सकते हैं Unacademy से। Unacademy के इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, Unacademy के साथ आप जो है वो जुड़े। Unacademy ये आपका है और ये आप जो है Unacademy से जुड़े। बहुत बहुत धन्यवाद। कल साढ़े सात बजे फिर मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।